तो दोस्तों, आज 25 सितंबर 2019 बुधवार का दिन हो चुका है। आज की ताजा खबरें, आज की बड़ी खबरें आपके लिए हाजिर हैं। आपको बता दें, आज की बड़ी खबरों में पूरे देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबरें आई हैं। आपको बता दें, सरकार की तरफ से एक बड़ी खबर आई है जिसके तहत अब आपके गाड़ी का चालान नहीं कटेगा। साथ ही में आपको बता दें, भारत में भूकंप को लेकर बड़ी खबर आई है। साथ ही में अगर आप एटीएम कार्ड का यूज करते हैं तो आपके लिए एक चेतावनी आई है। साथ ही में जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, अब उन्हें फीस नहीं देनी होगी, उनकी फीस सरकार भरेगी। इसको लेकर बड़ी खबर आई है। तो दोस्तों, आज हम आपको अपने इस वीडियो में इन्हीं सब खबरों के बारे में बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिना भगाए ध्यान से आखिर तक देखते रहिए। बस वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमारी मेहनत का फल होता है। आइए बिना देर किए चलते हैं सीधे आज की पहली बड़ी खबर की तरफ। आज की पहली बड़ी खबर में जैसा कि आप देख सकते हैं कि खुशखबरी, अब नहीं कटेगा आपका चालान, सरकार ने जारी किया है नया आदेश। जी हाँ, जब से सरकार ने नया ट्रैफिक नियम लागू किया है तब से बहुत भारी भारी चालान कट रहे हैं, लेकिन अब आपका चालान नहीं कटेगा। अगर आप अपने पेपर घर पे भूल आए हैं तो आप अपने फोन में अपने पेपर को दिखा सकते हैं। अगर आपका फोन भी आपके पास नहीं है या आपके फोन में भी पेपर नहीं है तो आपके नाम से ही ट्रैफिक पुलिस आपका पूरा ब्यौरा निकाल लेगी। अगर आपके कागजात होंगे, चाहे आपके पास नहीं होंगे, तब भी आपका चालान नहीं कटेगा। साथ ही में अगर आपके पास पेपर नहीं है उसके बावजूद भी आपके पास पंद्रह दिन का वक्त होगा। अगर आप पंद्रह दिन के अंदर वो कागजात दिखा देंगे जिसके लिए चालान कट रहा है तो उसके लिए आपको मात्र सौ रुपए देना होगा। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत में महसूस किए गए तेज भूकंप के झटके, पीओके में भारी तबाही। जी हां, दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में मंगलवार यानी कि बीते रोज दोपहर को करीबन चार बज के इकतीस मिनट पर भूकंप के झटके हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के अलग अलग जगहों पर महसूस किए गए हैं। आपको बता दें, इसका सबसे ज्यादा असर जो पाकिस्तान में कश्मीर है वहां पर पड़ा है और वहां भारी तबाही मची है। एक बच्चे की मौत भी हो गई है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो भारत में लाखों एटीएम धारकों पर खतरा, अकाउंट से गायब हो सकते हैं पैसे। जी हाँ, यदि आप एटीएम इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए ये एक बड़ी खबर है। आपको बहुत ही सावधान रहने की जरूरत है अभी आने वाले कुछ दिनों में, नहीं तो आपकी जिंदगी भर की कमाई सेकेंडों में गायब हो सकती है। ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर कोरिया अपने एक मेलवेयर वायरस के जरिए भारत के एटीएम का डाटा चोरी कर रहा है और ये ऐसा वायरस है कि ये वायरस चोरी करने वाले अपने ठिकाने पर बैठे बैठे ही आपके कार्ड पर कंट्रोल पा लेंगे। आपको बता दें, इसकी जानकारी एक सिक्योरिटी रिसर्च सेंटर ने दी है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो वीडियोकॉन डी टू एच और डिश टीवी के ग्राहकों को दो महीने का मिलेगा फ्री में सब्सक्रिप्शन। आप भी उठा सकते हैं ऐसे लाभ। जी हाँ, अगर आप वीडियोकॉन डी टू एच चलाते हैं या आप डिश टीवी चलाते हैं टीवी केबल देखने के लिए, तो आपको बता दें आपको बिल्कुल फ्री में दो महीने का सब्सक्रिप्शन मिल सकता है। इसके लिए आपको दस महीने का रिचार्ज करना होगा, लेकिन आपको बारह महीने की वैलिडिटी दी जाएगी। अगर आप छह महीने का प्लान लेंगे तब भी उस पर ये आपको ये ऑफर मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप इनके कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो अच्छी खबर, दसवीं और बारहवीं में पढ़ने वालों के लिए गुड न्यूज, ये फीस अब भरेगी सरकार। जी हाँ, अगर आप सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं तो आपके लिए ये एक गुड न्यूज है। सरकार ने दसवीं और बारहवीं की सीबीएसई बोर्ड एग्जाम की फीस को पेमेंट करने की मंजूरी दे दी है। यानी जो अब दसवीं और बारहवीं की फीस लगती है सीबीएसई बोर्ड में, अब वो सरकार देगी। इससे सरकार पर करीबन सत्तावन करोड़ रुपए का भार पड़ेगा। इस योजना से तीन लाख से ज्यादा विद्यार्थियों को फायदा मिलेगा। आपको बता दें फिलहाल ये योजना दिल्ली में लागू की जा रही है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो ओला उबर की तरह किसान ऐप से किराए पर ले सकेंगे ट्रैक्टर और खेती के और भी सामान। जी हाँ, केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने सीएचसी फॉर्म मशीनरी नाम से एक ऐप लॉन्च किया है। ये एक बहुभाषी मोबाइल ऐप है जिसके जरिए देश भर के किसान घर बैठे अपनी खेती के लिए, अपने कामकाज के लिए ट्रैक्टर को किराए पर ले सकते हैं। साथ ही में खेती करने में जो भी चीजें काम पड़ती हैं उन सभी चीजों को किराए पर ले सकते हैं, वो भी घर बैठे बैठे। ऐप का नाम है सीएचसी फॉर्म मशीनरी। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो पेट्रोल हुआ बयासी रुपए लीटर, लोगों पर पड़ा महंगाई का भार। आइए बताएं पेट्रोल डीजल का ताजा भाव। जी हां, आपको बता दें देश का एक राज्य मध्य प्रदेश जहां पर पेट्रोल का भाव बयासी रुपए प्रति लीटर हो गया है। आपको बता दें आने वाले दिनों में अगर दाम बढ़ेंगे तो ये सौ रुपए या एक सौ दस रुपए या इससे ऊपर भी चले जाएंगे, क्योंकि पेट्रोल के दाम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। आपको बता दें लगातार पेट्रोल के दाम और डीजल के दाम आठवें दिन बढ़ाए गए हैं। पेट्रोल बाईस पैसे महंगा हुआ है। इस महंगाई के बाद राजधानी दिल्ली में आपको एक लीटर पेट्रोल चौहत्तर रुपए तेरह पैसे का मिलेगा। अगर बात करेंगे डीजल की तो राजधानी दिल्ली में डीजल के दामों में चौदह पैसे की बढ़ोतरी हुई है। डीजल चौदह पैसे महंगा होने के बाद अभी राजधानी दिल्ली में एक लीटर डीजल की कीमत सड़सठ रुपए सात पैसे है। अगर आप दिल्ली में नहीं रहते हैं तो हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देंगे, आप उस पर क्लिक करके अपने किसी भी शहर के पेट्रोल डीजल का ताजा भाव देख सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो फोन की घंटी कितनी देर बजे, इस पर Jio और एयरटेल की हुई लड़ाई। जी हाँ, अगर आप Jio का सिम यूज करते होंगे तो शायद आप जानते होंगे कि अगर अभी आप किसी को कॉल करेंगे तो पहले जितनी देर घंटी बजती थी उतने देर नहीं बजती। आपको बता दें इसका एक मुख्य कारण है Jio की मोटी कमाई। रिपोर्ट के मुताबिक जब भी कोई दूसरा नेटवर्क किसी और नेटवर्क पे कॉल करता है तो जिस नेटवर्क पे कॉल किया जा रहा है वो सामने वाले नेटवर्क से कॉल मिलाने के छह रुपए प्रति मिनट हिसाब से चार्ज करता है। अब Jio ने क्या चालाकी की है कि Jio की तरफ से मात्र 20 सेकंड की रिंग दी जाती है। जैसे एयरटेल के कस्टमर पर 20 सेकंड की रिंग गई, अब 20 सेकंड के अंदर कोई कॉल नहीं उठा पाता तो वो दोबारा कॉल करता है। जब एयरटेल का कस्टमर दोबारा कॉल करता है तो एयरटेल को प्रति मिनट Jio को छह रुपए देने पड़ते हैं। इसीलिए एयरटेल की मांग है और इस पर लड़ाई चल रही है कि जो रिंगिंग की टाइम है उसे बढ़ाया जाए, कम से कम तीस सेकंड किया जाए। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो इरडा ने दिया तोहफा, अब स्वास्थ्य बीमा और नॉर्मल बीमा लेने के लिए अदा कर सकेंगे मासिक प्रीमियम अपने मर्जी के मुताबिक। जी हाँ, स्वास्थ्य बीमा लेने वाले ग्राहक अब अपना जो प्रीमियम है वो एक साल में भर सकते हैं या छह महीने में भर सकते हैं या तीन महीने में भर सकते हैं। आपको बता दें इसको insurance of regulatory development authority ने मंजूरी दे दी है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो Xiaomi ने पेश किया 108 मेगापिक्सल वाला Mi Mix Alpha smartphone. Phone है देखने में बिल्कुल ही अलग। जी हाँ, Xiaomi ने अब तक का अपना सबसे शानदार स्मार्टफोन Mi Mix Alpha पेश किया है। इसमें मुड़ी हुई डिस्प्ले मिलेगी जो बिना किसी फिजिकल बटन के साथ आएगा। आप अपने स्क्रीन पर इस फोन को देख सकते हैं कि यह फोन देखने में कितना अद्भुत और अलग लग रहा है। आपको बता दें आपको पूरे फोन में लगभग स्क्रीन ही दिखाई देगी, बस थोड़ी दूर में थोड़ा सा प्लास्टिक यूज किया होगा या कोई और मटेरियल यूज किया होगा, बाकी आपको पूरे फोन में मात्र स्क्रीन ही स्क्रीन देखने को मिलेगी। आपको बता दें इस फोन को जल्दी भारत में लॉन्च किया जा सकता है। इसकी कीमत करीबन दो लाख रुपए हो सकती है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो डिश टीवी लाएगा एंड्रॉइड सेटअप बॉक्स और स्मार्ट स्टिक। जी हाँ, डायरेक्ट टू होम क्षेत्र की प्रमुख कंपनी डिश टीवी इंडिया अगले कुछ सप्ताह में एंड्रॉइड सेटअप बॉक्स पेश कर सकती है। कंपनी ने इसके लिए आधिकारिक बयान दिया है। दोस्तों अगली खबर बताने से पहले आपके लिए एक छोटा सा सर्वे, अगर आप इसमें हिस्सा लेंगे तो इससे आपका माइंड भी तेज होगा और बहुत कुछ पता भी चलेगा। आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि क्या भारत में हजार रुपए का नोट फिर से लॉन्च होना चाहिए या नहीं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो एक अक्टूबर को लॉन्च होगा सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड। आइए बताएं कितनी रहेगी कीमत। जी हाँ, फोल्ड होने वाला दुनिया का पहला smartphone Samsung Galaxy Fold Bharat में आने वाले एक अक्टूबर को दस्तक दे सकता है, यानी इसकी लॉन्चिंग हो सकती है। भारत में इसका लंबे समय से इंतजार है। इससे पहले इसे लॉन्च किया गया था लेकिन इसमें कुछ टेक्निकल दिक्कत आई थी, जिसे अब पूरी तरीके से सही करने के बाद इसे भारत में लॉन्च किया जाएगा। आपको बता दें अमेरिका के अंदर 27 सितंबर से इसकी बिक्री भी शुरू हो जाएगी। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो सरकार के पास है छप्पन हजार टन का प्याज स्टॉक, जल्द कम हो सकते हैं दाम, कृषि मंत्री ने दिया है बयान। जी हाँ, प्याज की महंगाई को लेकर एक बड़ी खबर आई है। जैसा कि आप जानते हैं अभी प्याज के दाम सेब से भी यानी कि एप्पल से भी ज्यादा महंगे हो गए हैं, लेकिन कृषि मंत्री का एक नया बयान आया है जिससे लोगों को राहत मिल सकती है। उन्होंने बताया है कि सरकार के पास छप्पन हजार टन प्याज का स्टॉक है, इसीलिए आने वाले दिनों में प्याज के दाम कम हो सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो महाराष्ट्र के पीएमसी बैंक के ग्राहकों को बड़ा झटका, आरबीआई ने छह महीने के लिए लगा दी है कड़ी रोक। जी हां, भारतीय रिजर्व बैंक ने मुंबई स्थित Punjab and Maharashtra cooperative bank पर छह महीने की रोक लगा दी है। आपको बता दें ऐसा करने से बैंक के निवेशकों और शहर में व्यापारी वर्ग को बड़ा झटका लगा है। आरबीआई ने जेबी भरा। आपको बता दें जो नया आदेश जारी किया गया है आरबीआई की तरफ से, उसके मुताबिक अब खाता धारक जिनका खाता पीएमसी बैंक में है वो अपने सेविंग या करंट अकाउंट से मात्र एक ही हजार रुपए निकाल पाएंगे। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो योगी सरकार ने दिया किसानों को दिवाली गिफ्ट, मक्का के दाम में अस्सी रुपए का इजाफा। जी हाँ, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने दीपावली से पहले प्रदेश के किसानों को दीपावली का गिफ्ट दिया है। सरकार के खरीफ सीजन में मक्का खरीद नीति का ऐलान करते हुए मक्का के एमएसपी में साठ रुपए प्रति क्विंटल का इजाफा किया गया है, जिससे किसानों को पहले के मुकाबले अच्छा मुनाफा मिलेगा और किसान खुश हो सकेंगे इस दिवाली में। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो पीएफ की रकम शेयर में लगाकर मुनाफा कमा पाएंगे नौकरी करने वाले लोग, सरकार ला रही है नया विकल्प। जी हाँ, अगर आप नौकरी करते होंगे तो आपका पीएफ जरूर कटता होगा, लेकिन जो पीएफ का पैसा है वो आपके अकाउंट में पड़ा रहता है। लेकिन आपको बता दें सरकार एक ऐसा नियम कह ले या योजना लॉन्च करने वाली है जिसके तहत पीएफ का आप पूरा पैसा एनपीएस के जरिए स्टॉक मार्केट में यूज कर पाएंगे। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की तो आज 25 सितंबर 2019 को ये रहेगा पूरे भारत में मौसम का हाल। मौसम विभाग ने जारी किया है मौसम का पूर्व अनुमान और भारी बारिश का हाई अलर्ट भी। जी हाँ, मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे के दौरान पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के कुछ हिस्सों में, तमिलनाडु, दक्षिण केरल में, दक्षिण आंतरिक कर्नाटका में, रॉयल सीमा में, छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर या कह लें कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। इसका अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, असम के कुछ हिस्सों में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, विदर्भ के कुछ हिस्सों में, मध्य महाराष्ट्र में, कोंकण में, गोवा में और गुजरात के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। साथ ही में एक दो जगहों पर इन राज्यों में मूसलाधार बारिश भी हो सकती है, यानी कि भारी से भी ज्यादा भारी बारिश। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो देखें वीडियो। हाईकोर्ट के पूर्व जज और बेटे बहू को बेरहमी से पीटा। जी हाँ, ये वारदात हैदराबाद की है, जहां सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया है। इस वीडियो में हैदराबाद हाईकोर्ट के पूर्व जज और उनके परिवार के लोग बहू के साथ मारपीट करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, जिस समय जज के साथ और उनके परिवार के साथ मारपीट की जा रही थी तो उस समय का एक लाइव वीडियो है, जिसका लिंक हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप जाकर देख सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो बेकार हो सकता है पैन कार्ड, आधार से लिंक नहीं होने पर आपका पैन कार्ड हो जाएगा रद्दी। जी हाँ, परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि पैन के साथ आधार को लिंक करने की डेडलाइन काफी नजदीक आ चुकी है। आज 25 सितंबर है और मात्र पांच दिन बाकी है। अगर आपने पांच दिन के अंदर अपने पैन कार्ड को अपने आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया तो आपका जो पैन कार्ड है वो रद्दी हो जाएगा और पैन कार्ड आपने जहां जहां दे रखा है वहां के कामों पर असर पड़ सकता है और आपके बहुत सारे काम रुक सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित होंगे अमिताभ बच्चन। प्रकाश जावड़ेकर ने इस ट्वीट से दी है जानकारी। जी हां, अमिताभ बच्चन के प्रशंसकों के लिए ये खुशखबरी हो सकती है। बिग बी को सिनेमा जगत के सबसे बड़े पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, जिसकी घोषणा खुद भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने ट्वीट करके की है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो 30 सितंबर से पहले हुंडई की कार खरीदने पर आपको मिलेगा दो लाख रुपए तक का डिस्काउंट। जी हाँ, अगर आप हुंडई की गाड़ी खरीदने वाले हैं तो आप 30 सितंबर से पहले खरीद लें। 30 सितंबर से पहले खरीदने पर आप बहुत सारी गाड़ियों पर दो लाख रुपए तक का डिस्काउंट मिल सकता है। आपको बता दें, फेस्टिवल सीजन नजदीक आ रहा है, इसी को देखते हुए कंपनी ऑफर दे रही है। अधिक जानकारी के लिए आप हुंडई के शोरूम में जा सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो सबसे ताकतवर बैटरी के साथ सैमसंग ने लॉन्च किया अपना एक नया फोन। आइए बताएं क्या है फीचर। जी हां, दक्षिण कोरियाई दिग्गज कंपनी सैमसंग ने भारतीय बाजार में गैलेक्सी एम थर्टी एस को लॉन्च किया है। आपको बता दें, इस फोन में दमदार छह हजार एम एच की बैटरी दी गई है। दावा किया जा रहा है कि इस बैटरी के साथ फोन एक बार चार्ज करने पर दो दिनों तक चल सकता है। आपको बता दें, अभी जो भी फोन आते हैं बाई चांस ही कोई ऐसा फोन होगा जिसे एक दिन के बाद चार्ज ना करना पड़े। आपको बता दें, ये फोन एक बजट फोन भी है। छह जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ ये फोन आपको करीबन सत्रह हजार रुपए का मिलेगा। वहीं आप अगर चार जीबी रैम और चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ लेंगे तो ये फोन आपको मात्र चौदह हजार रुपए में मिलेगा। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो योगी सरकार का छोटे कारोबारियों के लिए बड़ा तोहफा, एक बार ही कराना होगा रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, आपको बता दें, अभी यूपी के अंदर या बहुत सारे राज्यों में जो भी दुकान वाले हैं या जो लोग भी अपना बिजनेस करते हैं उन्हें हर पांच साल पर अपना बिजनेस या अपना दुकान रजिस्टर्ड करवाना होता है। लेकिन योगी सरकार ने दुकानदारों को और ऐसे लोगों को खुशखबरी दी है कि अब वो लोग मात्र एक ही बार अपने दुकान को रजिस्टर्ड करवाएंगे, अपने काम को रजिस्टर्ड करवाएंगे और उन्हें बार बार नहीं करवाना पड़ेगा हर पांच साल पर। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो वीवो U ten smartphone launch, मिलेगी पांच हजार एम एच की दमदार बैटरी। जी हाँ, आजकल स्मार्टफोन पे स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं, हर कंपनी हर कंपनी को टक्कर देना चाहती है। चीनी स्मार्टफोन कंपनी वीवो ने भारत में अपना एक नया स्मार्टफोन वीवो U10 launch कर दिया है। फोन की शुरुआती कीमत मात्र आठ हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। अधिक जानकारी के लिए आप वीवो की वेबसाइट पर जा सकते हैं। दोस्तों, आज 25 सितंबर 2019 की ये ताजा खबरें थी, महत्वपूर्ण खबरें थी। उम्मीद करता हूँ इससे आपको काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। बाकी आप रोजाना की ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो बेल का आइकन भी जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.